एकनाथ शिंदे को लेकर आदित्य ठाकरे के दावे पर अब बोले संजय राउत, कहा उनको जेल जाने का डर था। नमस्कार दोस्तों, मैं रतन सिंह और आप सभी का Trigger Newz में स्वागत है। राज्यसभा सांसद संजय राउत ने महाराष्ट्र के सीएम एकनाथ पर जबरदस्त हमला बोला है। संजय राउत ने कहा, आदित्य ठाकरे जो कह रहे हैं वह पूरी तरह से सच है। मेरे घर पर आकर अभी जो मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे हैं उन्होंने भी यही कहा था कि मैं जेल नहीं जाना चाहता, आप यह गठबंधन तोड़िए। पार्टी ने अगर आपको सब कुछ दिया है तो पार्टी के साथ खड़े रहना चाहिए। पूरे देश में एक दबाव का तंत्र चल रहा है, लेकिन हमें डरने की जरूरत नहीं है। सीएम एकनाथ शिंदे ने कहा था कि नहीं, मुझे डर है कि मुझे जेल में डालेंगे। उनको जेल जाने का डर था। उस दौरान ऐसे कई लोगों के ऊपर ईडी की कार्रवाई चल रही थी, जिसका अभी के मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे ने नेतृत्व किया। लगभग आठ महीने पहले शिवसेना दो गुटों में बंट गया था। मौजूदा मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे के नेतृत्व में शिवसेना के चालीस विधायकों ने बगावत कर दी थी। इस बगावत के चलते उद्धव ठाकरे को मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देना पड़ा था। एकनाथ शिंदे ने बगावत क्यों की, इसे लेकर शिवसेना नेता आदित्य ठाकरे ने बड़ा हमला बोला है। आदित्य ठाकरे ने कहा कि एकनाथ शिंदे मातोश्री में आकर रोए थे। आदित्य ठाकरे ने हैदराबाद में गीतम यूनिवर्सिटी द्वारा आयोजित एक कार्यक्रम में यह दावा किया। आदित्य ठाकरे से जब एकनाथ शिंदे की बगावत के बारे में पूछा गया तो उन्होंने जवाब दिया कि जेल के डर से एकनाथ शिंदे ने बगावत की है। आदित्य ठाकरे ने कहा कि शिवसेना छोड़ने वाले चालीस विधायक अपने और पैसे के लिए गए हैं। वर्तमान मुख्यमंत्री हमारे घर आए और रोए क्योंकि उन्हें केंद्रीय एजेंसियों द्वारा गिरफ्तार किया गया था। उन्होंने यह भी कहा कि अगर मैं बीजेपी के साथ नहीं गया तो वे मुझे गिरफ्तार कर लेंगे। Bureau report, Trigger Newz.